हाय दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pharmacology and toxicology के most important MCQs की, जो दोस्तों आपके exit exam के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो बिना देरी किए, बिना स्किप किए आप इन क्वेश्चंस को देखते रहिए। पहला क्वेश्चन है फाइव नंबर क्वेश्चन ब्लैंक का ही was the first agent to be clinically used as an H two blocker. तो थियोपेरामाइड, क्लोबेनप्रोपेट और पिपराजीन्स और सिमेटिडिन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, cimetidine was the first agent to be clinically used as an H two blocker. दोस्तों एच टू ब्लॉकर के रूप में यूज होने वाला फर्स्ट एजेंट कौन है क्लिनिकली रूप से, वो है सिमेटिडिन। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, five hydroxy five hydroxy tryptamine is commonly known as. दोस्तों इसे सामान्य रूप से किस रूप में जाना जाता है? सेरोटोनिन के रूप में, हिस्टामिन के रूप में, प्रोस्टाग्लैंडिन्स और एंजियोटेंसिन के रूप में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेरोटोनिन के रूप में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो five H T released from the blank का है causes vasoconstriction and worsens the myocardial ischemic conditions, blood plasma, enterochromaffin cells, epithelial cells, platelets. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्लेटलेट्स यहाँ पर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट ब्लैंक का ही is a five H T one A receptor agonist and is a non benzodiazepine anti anxiety drug which does not have any sedative effects. तो ट्रिप्टेंस, सीसाप्राइड, बस्पिरोन और डेक्सफेनफ्लुरामिन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C buspirone is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर नाइन ब्लैंक का ही is a five H T two A antagonist with very minor affinity for alpha one receptors and do not have any specific action to vasodilatation. तो रिटासेरिन, कीटानसेरिन, साइप्रोहेप्टाडीन और ओंडासेट्रॉन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A ritanserin. Option number A is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर टेन ब्लैंक का ही is a synthetic analogue of alprostadil and is available in the form of one M G vaginal pessaries. तो जेमीप्रोस्ट, एल्प्रोस्टेडिल, कार्बोप्रोस्ट और ट्रिमोप्रोस्टिल। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A gemeprost is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर इलेवन The biosynthesis of prostaglandins and related compounds are blocked by adrenocorticoids, glucocorticoids, corticosteroids या नन ऑफ द एबव। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, glucocorticoids is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 12, ब्लैंक का ही is a histamine agonist acting specifically against H three receptors, impromidine, betazole, methemapip और मोसाप्राइड। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा methemapip, option number C is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 13, ब्लैंक दे रखा ही are responsible for the contraction of smooth muscles and relaxation of small blood vessels, H one receptors, H two receptors, H three या बोथ ए एंड बी। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी, यानी कि H one receptors, H two receptors, ये दोनों ही करेक्ट आंसर हो जाएंगे जो दोस्तों रिस्पॉन्सिबल होते हैं <clears throat> for the contraction of smooth muscles and relaxation of small blood vessels के लिए। तो option number D both A and B इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question is the last question of this video, which one of these in an example of first generation H one antagonist, acrivastine, promethazine, cetirizine, terfenadine. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रोमिथाजिन, इसका राइट आंसर हो जाता है। तो दोस्तों इसी के साथ हमने फार्माकोलॉजी के टॉप टेन एमसीक्यू कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।